इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप के करीब मैदा। यहाँ पर मैंने दो कप मैदा ली है और उसी का मैंने आधा कप लिया है सूजी। जी हाँ, दो कप मैदा ली है और आधा कप सूजी ली है। अगर आपको सूजी यहाँ पर नहीं लेना है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, मैदा से ही बना सकते हैं। लेकिन सूजी डालने से एक बहुत ही खस्तापन आ जाता है और साथ में टेस्ट भी डबल हो जाता है। तीनों चीज़ों को मैंने यहाँ पे डाल लिया है। आप अपने हिसाब से मेजरमेंट रख सकते हैं या चीज़ जो हमने मैदा लिया है उसको कम या ज़्यादा भी रख सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने थोड़ी सी अजवाइन ली है और हाथों से इसको अच्छे से क्रश करते हुए इसमें ऐड कर दिया है। साथ ही यहाँ पे मैंने नमक ऐड किया है। तो नमक यहाँ पे हम जो टेस्ट के अनुसार ही ऐड करेंगे, लेकिन टेस्ट से थोड़ा कम भी आप डाल सकते हैं क्योंकि इस चीज़ों में नमक कम ही यूज होता है। साथ ही यहाँ पर मैंने थोड़ी सी मेथी ली थी और मेथी को मैंने कसूरी मेथी को अच्छे से हाथों से क्रश कर लिया था, वो भी इसमें ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से ऐड कर देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है। आप चाहो तो घी में भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब रिफाइंड ऑयल लिया था और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स अच्छे से जब इतना रिफाइंड ऑयल इसमें ऐड करना है कि जब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस तरीके से देखेंगे तो इसकी मुट्ठी सी बनने लग जाए। इससे क्या होता है, ये बहुत ही ज़्यादा खस्ते खस्ता बन के तैयार होते हैं। अब यहाँ पर इस तरीके से जिस तरीके से मैं मिला रही हूँ, सारे मैं मैदा में मैंने इसको मिला लिया है, रिफाइंड को अच्छे से मिक्स हो चुका है और इस तरीके से इसकी मुट्ठी बन रही है, मतलब ये परफेक्टली तैयार हो गया है। अब इसका हम एक डो रेडी करेंगे। तो जो आटा हम इसका लगाएंगे वो ना ज़्यादा ढीला लगाएंगे ना ही ज़्यादा टाइट लगाएंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे, एकदम से सारा पानी ऐड नहीं करना है, नहीं तो ये गीला हो जाएगा और जो बहुत गीला बन जाएगा उसकी जो मठरियाँ हैं बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती हैं। अब हम थोड़ा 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 पानी ऐड करते हुए इसका अच्छे से सॉफ्ट सा डो रेडी कर लेंगे। ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं लगाना है और जो पूड़ियों के लिए डो रेडी करते हैं उस हिसाब से हम डो रेडी कर लेंगे। और इस तरीके से देखिए ये मेरा आटा बिल्कुल तैयार है और इसमें जो पानी है वो बहुत ही कम यूज होता है और फटाफट से ये आटा भी लग जाता है। अब इस आटे को हम क्या करेंगे, अच्छे से पहले मसल लेंगे। मसल करने मसलने के बाद इसको हम कवर करके रख देंगे। इसमें जो सूजी डली हुई है ना, वो सूजी भी अच्छे से फूल जाएगी और जो हमारी मठरी है वो बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनके तैयार होंगी। अब यहाँ पर आटा अच्छे से लगा लिया है। अब इसको कवर करके लिए कम से कम मैंने पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो इसको आप फटाफट इसी तरह से यूज कर सकते हो, कवर करके रखने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुके थे। अब इसको हम एक बार और हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम अपनी मठरियाँ बनाना स्टार्ट करेंगे। अब सबसे पहले हम एक लोई लेंगे। तो लोई का साइज़ आप कम ज़्यादा छोटी बड़ी जिस हिसाब से आपको लोई लेनी है उस हिसाब से लोई लेंगे और इसको इस तरीके से अच्छे से गोल से घुमाते हुए हाथों से प्रेस करते हुए एक लोई तैयार कर लेंगे और लोई को हम अच्छे से बेलन से बेल लेंगे। अब यहाँ पर बेलना जो है वो हमें ना ज़्यादा मोटा बोलना बेलना है बिल्कुल भी और ना ही ज़्यादा पतला करना है, मतलब जिस तरीके से ही रखना है कि काजू थोड़े मोटे से और मोटे से बनते हैं ना तो उसका खाने का टेस्ट ही अलग ही आता है। इसको मैंने बोल लिया, बेल लिया था। इस तरीके से मोटा इसकी रोटी को रखना है। अब यहाँ पे आप कोई भी कटर ले लीजिए, कटोरी ले लीजिए या कोई भी जिस आपको लेना हो ले लीजिए। यहाँ पे मेरा इस तरीके से छोटा सा गिलास पड़ा हुआ था, तो पहले एक कट लगा के अब इसको हम काजू के शेप में हम इसको कट कर लेंगे। और इसी तरीके से मैंने अपने सारे काजू काट लिए थे। ये खाने में तो बहुत टेस्टी लगते हैं, साथ में बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं और यकीन मानिए एकदम क्रिस्पी और सॉफ्ट बनके तैयार होते हैं। और इस तरीके से हम अपनी इस तरीके से शेप में कट करते जाएंगे। मेरा जो शेप है थोड़ा बड़ा ही है, आप चाहो तो छोटे शेप में भी इसको बना सकते हो, उसी हिसाब से आप इसको कट कर लीजिएगा। यहाँ पर मेरे सारे काजू बन के तैयार हैं और अब चलते हैं इनको सेकने की ओर। तो यहाँ पर कढ़ाई को ऑलरेडी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसको हम चेक करेंगे तो ये परफेक्ट है हमारे काजुओं को सेकने के लिए। यहाँ पे हम इसमें अपने काजुओं को डाल देंगे और एक बार में जितने भी आएंगे उतने इनको डाल देंगे और इनको सेक लेंगे। अब यहाँ पे क्या करना है, जो गैस की फ्लेम रहेगी बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें इसको सेकना है, जिससे ये क्या होगा अंदर से नहीं बाहर से भी अच्छे से सिक जाएंगे और अंदर से भी अच्छे सेकेंगे। अगर आप तेज़ फ्लेम पे सेकते हैं तो ये बाहर से जल्दी पक जाएंगे, लेकिन अंदर से बिल्कुल भी नहीं सेकेंगे, ये कच्चापन रह जाएगा। अब यहाँ पे हमने एक बार डाल दिया है। अभी डालने के बाद हम इसको छेड़छाड़ी बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जब ये अच्छे से सेकने लगेंगे तब हम इसको अलट पलट करते हुए अच्छे से सेक लेना है। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल ही लो रखेंगे और लो फ्लेम पे ही हमें इसको सभी को काजुओं को हमें सेक लेना है। ये नाश्ते में, ब्रेकफास्ट में या फिर स्नैक्स के रूप में आप यूज कर सकते हैं। इसको आप महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। एक बार बना लीजिए और एयर टाइट डब्बे में महीनों तक स्टोर करके रखिएगा। जब भी आपके घर में गेस्ट आए, आप, आपका कुछ नमकीन खाने का मन करे तो इसको फटाफट से बनाइए और खाकर आप चाय के साथ या जैसे भी आपको खाना है खाने के लिए सर्व कर सकते हैं।
यहाँ पे एक बैच मेरा तैयार हो चुका था, दूसरा बैच मैंने फिर से इसमें डाल दिया है और इसी तरीके से हमारे जो काले काजू मैंने कट करके रखे थे सारे बनके तैयार हो गए थे। बहुत ही इजी रेसिपी है, कम से कम आपको 10 या 15 मिनट में इसको बना के तैयार कर सकते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है, साथ में ये सबको ही बहुत पसंद आते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये काजू की रेसिपी कैसी लगी। यहाँ पे मैंने मैदा का यूज किया है, आप चाहो तो आटे से भी इस रेसिपी को बना सकते हो। मैंने यहाँ पे सूजी भी ऐड की है, आप बिना सूजी डाले ही आटे या मैदा से भी इसको बना सकते हैं। अगर आपको सूजी स्किप करना है तो आप सूजी को टोटली स्किप भी कर सकते हो। आटे से भी बहुत टेस्टी बनते हैं, मैदा से भी बहुत टेस्टी लगते हैं। आपको दोनों ही टाइप से जिस तरीके से बनाना हो उस तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पे मेरे ये देखिए काजू एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो चुके थे, सिक भी अच्छे गए थे। हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से मैंने अपने सारे जो काजू हैं बचे हुए थे सारे को ही इसी तरह से सेक लिया था और एकदम ही ये इनका कलर एकदम ही चेंज हो गया था अब ज़्यादा, और इस तरीके से हमारे सिक्के और बन के तैयार हो गए थे। तो, तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको ये वाली रेसिपी पसंद आए तो फीडबैक देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ये देखिए मेरे सारे ही kaju mathri बनके तैयार हैं और बाकी के जो बचे हुए थे वो भी मैंने इसी तरीके से सेक लिए थे। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आप इसको बना के रख सकते हैं और महीनों तक एयर टाइट डब्बे में कवर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। यहाँ पे देखिए मेरी सारी काजू जो मठरियाँ बनके तैयार हैं और शेप भी बिल्कुल परफेक्ट आया है। और देखिए मैं तोड़ के भी बताती हूँ, बहुत ही अंदर गर्म थे और ये एकदम क्रिस्पी और खस्ता बनके तैयार हुए थे। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय।